इस कहानी की शुरुआत में में बताया जाता है कि जब एक छोटा बच्चा हसता है तो एक फूल टूटकर पिक्सी होल जाता है जहां ट्रेंस नाम का एक फेरी उस फूल के ओपर पिक्सी डश डालता है जिससे एक फेरी का जन्म होता है जो की टिंकर बेल थी उसके जन्म पर स सब भी फेरी अपना टेलेंट रखती है क्विन Tinker से कहती है कि यह सब भी फूल तुमारा टेलेंट डूणने में तुमारी मदद करेंगे तो Tinker पूँचती है कि इसके बारे में मुझे केसे पता चलेगा तो क्विन बताती है कि तुम्हें पता चल जाएगा टिंकर जब उनमें से एक फूल को चूनती है तो मुर्जा जाता है और इसे ही कहीं सारे फूल मुर्जा जाते हैं जब टिंकर एक हेमर के पास से निकलती है तो चमकने लगता है और उसका टेलेंट टिंकर होता है रानी टिंकर का वेल लग राजी है और उसे विंटर वड़ बताते हैं जा स्नोफलेक और फ्रोस्फेरी घर लोट रही थी तोड़ा आरम करने के लिए क्योंकि दुन्या में विंटर सीजन को खत्म करके आई थी और इसे करते हुए वो सभी राजियों में टिंकर को घुमाते हैं बबल और क्लेंग सकती हो और वहां से चले जाते हैं टिंकर जब लीब से बनी ड्रेस को ट्राइ करती है तो काफी बड़ी होती है जिसे ओं काटकर अपने साइच का बना लेती है और अपने आपको एक नया लुक देती है फिरो वर्क्शोप में जाती है जहां बबल और क्लेंग मिलकर उसें उसका काम समझाते हैं जो की सामन बनाने का था तबी वहाँ फेरी मेरी नाम की एक फेरी आती है जो टिंकर को देखकर काफी खुश होती है बबल और क्लेंग ने सामन पहुचाने के लिए जो गाड़ी बनाई थी उसमें एक ही विल था इसलिए और टिंकर को भी अपने साल ले लेते हैं क्लेंग दूसी तरफ की विल की जगे खुद गाड़ी को टाकर ले जाने लगता है ताइब उनके ओपर कुछ ग्रास मोस्टर हमला कर देते हैं जिन से बचने के लिए वो तेजी से बागते हैं और एक पेड़ से जाकर टकराते हैं सबी फेरी साकर टिंकर बेल को टा लेता है जिसकी मदास इरीडे सार देता है जेटा है कि ट्यूब के अंदर भर लेती है तो इरीडेशा बताती है कि मैं से मेल लेंड क्या है टिंकर पूछती है कि मेल लेंड क्या है सबी फेरिस टिंकर को बताती है कि मेल लेंड में हमेशा मोसम बदलते रहते हैं और हम अपने टेलेंड से मोसम को बदलने में मदद करते हैं ये सब सुनकर टिंकर बेल को मेल लेंड काफी पसंद आता है और उसे ऐसा लगता है कि मुझे वहाँ जाना चाहिए अब उस सब अच्छे दोस बन जाते हैं जब टिंकर अपने साथियों के साथ वापस आ रही थी तो टिंकर को रास्ते में विद्या नाम की एक फेरी दिखाई देती है जो काफी गमंडी थी टिंकर क्लेंग और बबल से परिमिशन लेकर विद्या के पास चली जाती है टिंकर विद्या के पास जाकर हेलो करती है जिससे कि वह काफी डर जाती है टिंकर जब उससे उसका टेलेंट पूस्ती है तो विद्या बताती है कि मैं एक fast flying fairy हूँ जो एक अनों का talent है मैं summer में bridge बनाती हूँ और turn में पत्ते गिराती हूँ इसलिए सभी fairies मुझे depend करती है टिंकर उसे कहती है कि मैं भी सभी fairies की मदद करती हूँ क्योंकि हम उनके जवरत का सामान बनाते हैं इस हिसाब से हम दोनों एक जैसी है तो विद्या कहती है कि मैं nature के sausage बनाती हूँ और तुम बरतन और केडली ये सुनकर टिंकर उसे कहती है कि जब मैं spring के लिए मेल लेंड जाओंगी तो अपना talent proof करके दिखाओंगी और दोनों एक दूसे से नारा जोकर वहां से चली जाती है टिंकर जब वापस घर आ रही थी तब उसे समुन्दर के किनारे बेल कोईन, इस्पिरिंग और कुछ सामान दीखते हैं जिनने उठा कर वो अपने घर ले आती है बबल और क्लेंग उन चीजों को देखकर टिंकर को बताते हैं कि कुछ चीजे में लेंड से बेती हुई नेवर लेंड तक आ जाती है तब ही फेरी मेरी वहां आती है और टिंकर से कहती है कि तुम इन खोई हुई चीजों के सार अपना time waste मत करो और से भी सामान को वहां से ले जाती है और ने कहती है कि जल्दी काम करो रात को यहां क्यों आने वाली है टिंकर अपने दोस्तों से बूचती है कि क्यों यहां क्यों आ रही है तो बबल और क्लेंग बताते हैं कि क्यों यहां आकर हम सब फेरी की इस पेरी देखना चाहती है और यहीँ वो टाइम है जब हम फेरी आपना टेलन दिखा सकते हैं यह शुनकर टिंकर भी आपना टेलन दिखाने के लिए किविन वहां आती है Mr. Of Sprring क्यूं को बताते है कि सब कुछ प्लान के साथ से चल रहा है और जब एवर ब्लोस में फूल की लेगा तो हम इस ट्रिंग को मेल लेंड में ले जाने के लिए त्यार होंगे तबी अचानक से टिंकर वहां आती है और क्योंसे कहती है कि मेरे पास इसी चीजे है जिसे टिंकर फेरी मेल लेंड जाने के बाद इस्तमाल कर सकती है यह सब सुनकर सभी फेरी कवी एरान होती है टिंकर अपने दौरा बनाई गई कुछ मशीने दिखाती है मगर उसने जो भी मशिन बनाई थी वो टीक से काम नहीं करती तो क्यों उसे बताती है कि टिंकर फेरी कभी मेलेंड नहीं जाती तुमारा काम बस यहाँ पिक्सी होल में है टिंकर यह सुनकर वहाँ से चली जाती है और कफी उदास होती है और फेरी मेरी से बूचती है कि टिंकर फेरी मेलेंड क्यों नहीं जा सकती तो फेरी मेरी उसे कहती है कि ना तुम लाइट फेरी हो ना एनिमल फेरी तुम इन में से कुछ नहीं हो तुम सिव एक टिंकर फेरी हो इस बात पर तुम्हें गर होना चाहिए जब तुम मेजिक से फूल खिला बाओगी या फिर सुरज की किर्णों को पकड़ बाओगी तब तुम मेल लेंड जा सकती हो ये सुनकर टिंकर डिसाइड करती है क्यों अपना टिलेंड चेंज करेगी और सभी फेरिस के पास जाकर उनसे कहती है कि मैंने डिसाइड किया है कि मैं अब एक टिंकर फेरी नहीं रहूंगी ये सुनकर सारी फेरिस चोंग जाती है तो टिंकर कहती है कि मैं टिंकर क्यों बनी रहूं क्योंकि एक हैमर गुलो हुआ था बस इसलिए अगर तुम मेंसे कोई भी मुझे अपना टेलेंट सिखा दे तो मैं भी नेचर के साथ काम कर सकती हूँ और ऐसा भी हो सकता है कि क्विन मुझे मेलेंट जाने दे तो सिल्वर मेट के एती है कि तुम सही कह रही हो इसा हो सकता है तो इरिडेसा कहती है कि आज से पहले मैंने कभी किसी को टेलेंट बदलते नहीं देखा टिंकर कहती है कि तुम जो करती हो वो काफी मेजिकल और काम का है पर मेरी लाइफ में सामन बनाने के अलावा और कुछ भी होना चाहिए इसलिए मैं तुम लोगों से एक मौका मांग रही हूँ इरिडेसा को छोड़ कर बाइकी की फेरी स्टिंकर को अपना टेलेंट सिखाने के लिए मान जाती है टिंकर पहले तो सिलर मेट के साथ वो उसकी बुंदे बनाना सीखती है मगर उसक करने में नाकाम्याब होती है और उसकी गलती की वज़े से पानी की एक बुंद बाइकी फेरी से आकर टगराती है और उसे भी नीचे गिर जाती है वही फेरी मेरी क्लेंग और बबल से टिंकर के बारे में पूँचती है वो दोनों जुट बोलते हुए उन्हें कहते हैं कि टिंकर चीजी के लिए खाना लेने गई है दोसी तरव इरिडे सा टिंकर को सुरी की किरन को पकड़कर जुगनों में लाइड लगाना सिखाती है मगर उसमें भी फेल हो जाती है इस वज़े से टिंकर काफी उदास होती है वहीं टिंकर के पास फेरी मेरी आती है और टिंकर से कहती है कि मुझे बता है कि तुम कहां थी और क्या कर रही थी पर मुझे तुम से काफी उम्मीद थी ये कहकर वाँ से चली जाती है बबल टिंकर से कहता कि तुम्हें फेरी मेरी की बात को ध्यान में रखना चाहिए टिंकर कहती है कि मुझे एक इस्टूपीड टिंकर बनकर नहीं रहना ये सुनकर बबल और क्लेंग काफी उदास होते हैं क्यों क्यों भी एक टिंकर फेरी थे टिंकर उन्हें समझाने कोशिश करती है मगर और दोनों उसकी बात नहीं सुनते तो टिंकर वहाँ से चली जाती है वहीं फान जो की एक एनिमल फेरी है वो पक्षियों को उड़ाना सिखाती है जब टिंकर उसके पास आती है तो वो टिंकर से पूँचती है कि क्या तुम बेबी बड को उन्हें सिखाने के लिए त्यार हो तो टिंकर कहती है कि मैं थोड़ी नर्वस हूँ फान कहती है कि पहले बेबी बड का अटेंशन गेन करो फिर इस्माइल करो और ने उन्हें सिखाओ टिंकर बेबी बड को उड़ाने की कोशिश करती है मगर टिंकर को देखकर डर जाता है और अपने अंडे को फिर से जोड़कर उसके पीछे चिपने कोशिश करता है जब टिंकर उसे रोकने कोशिश करती है तो टिंकर को चोच मारता है टिंकर जब उससे उड़ने के लिए केती है तो ऐसा नहीं करता इस वाजेसे टिंकर उस पर काफी गुसा होती है और से जवरदस्ती उड़ाने की कोशिश करती है मगर इसमें भी फेलो जाती है फिर टिंकर हवा में एक इगल को उड़ता देख सोसती है कि शायद उम मेरी करें और उसकी तरह उड़कर जाती है तवी उसे मारने के लिए उसका पीछा करती है टिंकर से बचने के लिए एक पेड जो में जाकर गिरती है मगर सभी फेर्ज मिलकर एगल को मारने लगते हैं मगर विद्या का फिज बनाते हैं better इस वजे से विद्या टिंकर पर और यूदले dis 是 tile मैं कुछ नहीं कर सकती और वहां से चली जाती है संसती है कि पहाँगी तो तो में कभी मेन नहीं पहुछ भाऊंगी तरह यह उसका पतर किसी चीए कराता है और को तकरने की आवा जाती है यह उसे देखने के लिए जाती है उसे यह एक बोक्स दिखाए लगता है और हो पेले की तरह ठीक हो जाता है बागी फेरिस टिंकर के पास आकर कहती है कि तुमने इसे ठीक कर दिया पर यह क्या है तो टिंकर कहती है कि मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता मुझे अभी मिला रोसेटा टिंकर से कहती है कि तुम्हें पता है तुमने क्या क कहती है कि वेसे भी मेल लेंड को जाना चाहता है मगर टिंगर को तो मेल लेंड जाना था इसलिए वो सबसे कहती है कि मुझे मेल लेंड जाना है और पता करना है कि यह सब चीजे कहां से आती है और रोसेटा से कहती है कि क्या तुम अब गार्डन फेरी बनने में मेरी मदद न लाज हो जाती है तो भाइकर पिOoh भी वहां से ऊंड़कर चली जाती है जब भाइक फैरिस टिंगर की मदद नहीं करती है और से कहती है कि क्या तूर्व मेरी फॉस्त फ्लाइंग फेरी बनने में मदद करोगी मगर वीद्याटिंकर पर घुसा इसलिए अपने घर का दर्वाजा बंद कर लेती है तो टिंकर उसे कहती है कि विद्या तुम मेरी लाश्ट होप हो बाई की फ्रेंड से मैंने उमीद छोड़ दी है रोसेटा भी अब मुझे गार्डन फिरी बनने की ट्रेनिंग नहीं देगी यह सब बाते विद्या ध्यान से सुनती है और फिर दर्वाजा खोल कर टिंकर से कहती है कि अगर तुम्हें गार्डन फिरी बनना चाहती हो तो जंपिंग मोश्टर ग्रास को पकड़ो तो टिंकर कहती है कि मैं कर सकती हूं और चीजी के उपर बेटकर ग्रास को पकड़ने जाती है मगर चीजी को ढड़ निकाल देती है, मोश्टर ग्रास बागते हुए, सभी फेरिस के दौना बनाए गए, सामान और पेंड किये हुए, फ्लावर को खराब कर देते हैं, सभी फेरिस आकर टिंकर पर गुसा होती है, रोसेटा टिंकर से कहती है कि एसी कोई भी गार्डन फेरी नहीं है, इस दुनिय में जो कि ग्रास को कंट्रोल कर सके, तब ही वहां क्वी फेरिया आती है, और कहती है कि स्प्रिंग की सारी त्यारिया थी, पर यह सब कैसे हुआ, तो टिंकर उन्हें कहती है, कि यह सब मेरी वज़े से हुआ, और रोने लगती है, राणी अपने सभी वेदर मंतियों के साथ मीटिंग करती है, जो बताते हैं, कि अगर स्प्रिंग समय पर नहीं आया, तो नेचर अन्बेलेंस होगा, जिसकी वाजिये से फसले नहीं होगी, और फ्रूट बड़े नहीं होगे, क्यों इन फेरी मेरी से पूछती है, कि क्या इतना सब कुछ फिर से, इतने कम समय में ठीक हो सकता है, फेरी मेरी कहती है, कि ये सब काम इतने कम समय में नहीं हो सकता, दूसरी तरफ टिंगर पिक्सी डश्ट के पास जाकर रोने लगती है, तब भी टेरेंस वहाँ आता है, वो टिंगर से पूछता है, कि क्या तुम ठीक हो, तो टिंगर कहती है, कि मुझे थोड़ी डश चाहिए मैं हमेशा के लिए जा रही हूं टेरेंस उसे कहता है कि अमेशा तो काफी लंबा समय होता है और टिंगर से पूंच आए कि तुम मुझे केसे जानती हो मैं तो एक पिक्सी डश कीपर हूँ और मैं कोई इतना कास फेरी भी नहीं हूँ टिंगर से वताती है कि अकेले में बेटी होती है तब उसके पास चीजे आता है और उसे खोई हुई चीजे दिखाता है यह सब देखने और टेरेंस से बात करने के बाद टिंकर अपना फेसला बदल लेती है और फिर से एक टिंकर फेरी का काम करने लगती है दूसरी तरफ क्यूंच सर्वी फेरी को बताती है कि इस बार इस प्रिंग का सीजन समय पर नहीं आएगा क्योंकि हमारी महीनों की मेनत खराब हो गई है उसे ठीक करने में काफी समय लग जाएगा और कल जब एवर ब्लोस में फूल खिलना शुरू होंगे तो हमें डर है कि हम इस प्रिंग के लिए मेले नहीं जा प करती है जो की सभी को काफी अच्छा लगता है विद्या सभी से कैसी है कि क्या हम इसकी बात सुनेंगे इसने हमें मुस्वत में फसाया है इस बात से टिंकर काफी गुसा होती है विद्या टिंकर से की ति Do, कि मुझे तुम से मोस्टर ग्रास पकड़ने की वजह और कुछ प कि तुम अपना काम अभी से शुरु कर दो गुर मिश्नेति कर सकती है कि टींगर वहां से चली जाती हैं और उसकी मदद करने के लिए यसे उस सब लाके देते ये कर सबी कर सामान को कलेट करके फूलों और कीड़ों पेंट करने मशिन बनाती है जिसकी मदद से सब कुछ पेले की तरह हो जाता है यह देखकर सबी फेरिस काफी खुश होते है क्विन टिंकर से काफी खुश होती है और से कहती है कि तुमने एकर दिखाया और स्पिंग सीजन को बचा लिया तो सिल्वर मेट क्विन से कहती है कि क्या टिंकर बेल हमारे साथ मेल लेंड आ सकती है टिंकर कहती है कि मुझे सही मैं अब वहाँ नहीं जाना क्योंकि मेरा काम यहाँ है और मुझे अभी बहुत काम करना है बबल और क्लेंग मिलकर वो डॉल वापस लाते हैं जो कि टिंकर ने फिर से बनाई थी उसे देखकर फेरी मेरी टिंकर की तारिफ करती है और उसे कहती है कि मेल लेंड में कोई है जो इस खिलोने को काफी मिस कर रहा है और वो टिंकर को मेल लेंड पर जाने के लिए कहती है जिससे कि टिंकर काफी खुश होती है और क्यों इन से पूँशती है कि मुझे केसे पता चलेगा कि यह डॉल किसकी है तो क्यों इन कहती है कि तुम्हें पता चल जाएगा टिंकर फेरी मेरी को गले लगाती है टेरेस टिंकर को पिक्सी डश देता है और सभी फेरी मेल लेंड जाने लगते हैं और उसे अपने साल ले जाकर एक गर की विंडो पर रख देती है और नो करके वहाँ से चली जाती है तब ही विंडो को एक लड़की खोलती है और उस डोल को देखकर अपने गले में पेनी हुई चाबी से उस डोल में चाबी बढ़ती है जिसके अजे से डोल नाचने लगती ह ये डॉल उसी लड़की के होती है जो कि उससे खो गई थी ये देखकर टिंकर का भी खुश होती है और इसी के साथ ये मुवी यहीं पर खत्म हो जाती है